नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Chandni. Welcome to health tips. High blood pressure यानी हाइपरटेंशन की वजह से हार्ट अटैक और स्ट्रोक जैसी समस्याएं होती है। नॉर्मल बीपी 120 बाई 80 mmHg होती है। अगर इससे ज़्यादा या बढ़ती है तो हाई बीपी मानी जाती है। इसकी वजह से कई खतरनाक समस्याएं हो सकती है। बहुत कम लोग ही जानते हैं कि हरी इलायची ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने का गजब की औषधि हो सकती है। आइए जानते हैं इसके फायदे। हरी इलायची के क्या-क्या फायदे हैं। नंबर एक, हाइपरटेंशन कंट्रोल।
हाइपरटेंशन यानी हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में हरी इलायची फ़ायदेमंद मानी जाती है। एक शोध के मुताबिक हाई बीपी के 20 मरीजों को जब इलायची पाउडर सेवन करने के दिया गया तो उनका बीपी नॉर्मल मिला। एनएसबीआई में यह स्टडी मौजूद है।
नंबर दो, पेट की चर्बी करे कम।
हरी इलायची वज़न को तेज़ी से कम कर सकता है। इससे खाने से मेटाबॉलिज्म तेज़ होता है या फैट को जलाने का कम करता है। इसके सेवन से चर्बी कम होती है और वज़न तेज़ी से घटता है।
नंबर तीन, डायबिटीज में मददगार।
इलायची के दोनों को सेवन से हाई ब्लड प्रेशर और शुगर से राहत मिल सकती है। कई रिसर्च में इलायची को ब्लड शुगर कंट्रोल करने और डायबिटीज़ को मैनेज करने में कारगर माना गया है।
नंबर चार, भूख बढ़ाए।
टेक्सास ए एन एम एग्रीलाइफ की तरफ से बताया गया है कि इलायची भूख बढ़ाने में गजब का असरकारी है। एक स्टडी में पाया गया है कि इलायची खाने से पाचन दुरुस्त रहता है और भूख खूब लगती है।
नंबर पाँच, लिवर बनाए हेल्दी।
इलायची के सेवन से कोलेस्ट्रॉल, ट्राइग्लिसराइड और लिवर एंजाइम कम हो सकती है। इसका लिवर की सेहत पर अच्छा असर पड़ता है। इसी कारण से लिवर पर फैट चढ़ता है और लिवर सिरोसिस का खतरा कई गुना तक बढ़ सकता है।
नंबर छह, कैंसर का रिस्क कम करे।
कुछ स्टडी में पाया गया है कि इलायची में एंटी कैंसर के गुण भी पाए जाते हैं। शोधकर्ताओं ने पाया कि इलायची में ट्यूमर वाली सेल्स को ख़त्म करने की क्षमता है, इसलिए इलायची खाना फ़ायदेमंद माना जाता है।
नंबर सात, ओरल health benefits.
मुंह की बदबू, मसूड़ों के दर्द, दांतों की जलन जैसी समस्याओं से परेशान है। ओरल हेल्थ की परेशानी से जूझ रहे हैं तो इलायची खाना फ़ायदेमंद होता है। इससे ओरल इन्फेक्शन दूर हो सकता है। धन्यवाद।
इस आर्टिकल में बताई विधि, तरीकों और सुझाव पर अमल करने से पहले डॉक्टर या संबंधित एक्सपर्ट की सलाह जरूर लें। धन्यवाद। फिर मिलेंगे अगले हेल्थ टिप्स के साथ।